तो स्टूडेंट्स अब जो है हम अपना बायो Bioenergetics का जो है वो अपना लेक्चर स्टार्ट करने लगे। अभी पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है उसमें दो रिएक्शंस होते हैं, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन जिसको हम लाइट रिएक्शन कहते हैं और दूसरे को लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। तो हम लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन के बारे में जो है वो आज पढ़ेंगे और लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन के बारे में पढ़ने से पहले हम कुछ चीज़ें जो है वो समझेंगे कि लाइट जो है वो कहाँ पर एब्जॉर्ब होती है और क्या चीज़ बनती है। जैसे मैंने आपको बताया था कि लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन में जो है वो फॉर्मेशन ऑफ द एटीपी और एनएडीपीएच जो है वो बनता है। और साथ ही आपको ये भी पता है कि सोलर एनर्जी यानी सनलाइट जो एब्जॉर्ब होती है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट से, और ये जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है ये हमेशा ऑर्गेनाइज्ड होते हैं क्लस्टर की फॉर्म में, और ये जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जब क्लस्टर की फॉर्म में ऑर्गेनाइज्ड होते हैं तो इनको हम कहते हैं फोटो सिस्टम। अब फोटो सिस्टम जो है ये क्या चीज़ होती है? ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स के क्लस्टर्स हैं जो कि लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और यूटिलाइज करते हैं सोलर एनर्जी को इन अ थैलाकॉइड मेम्ब्रेन में। अब हम देखेंगे फोटो सिस्टम जो है इनके टू पार्ट्स हैं। सबसे पहले तो लाइट गैदरिंग एक पार्ट है जिसे कहते हैं एंटीना, और दूसरा जो है वो है रिएक्शन सेंटर। यानी फोटो सिस्टम जो कि फोटोसिंथेटिक्स जो फोटो सिस्टम जो है वो फोटोसिंथेटिक जो पिगमेंट्स हैं उनके क्लस्टर्स हैं और इसके अंदर टू इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, एंटीना कॉम्प्लेक्स और दूसरा रिएक्शन सेंटर। अब हम देखेंगे कि जो रिएक्शन एंटीना सेंटर है या एंटीना कॉम्प्लेक्स है वो किसका बना हुआ है। तो एंटीना कॉम्प्लेक्स में क्लोरोफिल ए होता है, क्लोरोफिल बी होती है और जो है कैरोटीनॉइड्स प्रेजेंट होती हैं, जो कि क्या करते हैं भला लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और लाइट को एब्जॉर्ब करने के बाद उनको चैनलाइज करते हैं एनर्जी को और फिर रिएक्शन सेंटर को आगे जो है पास ऑन कर देते हैं। फिर रिएक्शन सेंटर जो है वो भी बना हुआ होता है किससे भला क्लोरोफिल ए के साथ और कुछ प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर्स के साथ, और साथ ही जो है वो एसोसिएटेड इलेक्ट्रॉन कैरियर्स जो है मिलकर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है टोटल बनाते हैं। और ये सारे जो है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम फिर क्या करते हैं, एटीपी बनाते हैं और एक प्रोसेस के थ्रू जिसको हम कहते हैं कीमो ऑस्मोसिस, यानी लाइट एनर्जी फोटो सिस्टम के थ्रू एब्जॉर्ब होती है और फिर एंटीना कॉम्प्लेक्स में, और वहाँ से वो चैनलाइज होने के बाद रिएक्शन सेंटर में जाती है और फिर सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट जो है वो कर देती है। अब हम देखेंगे कि जो एटीपी का मॉलिक्यूल्स हैं वो बनते हैं कहाँ पर भला इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में बाय the chemo osmosis के ज़रिए और फिर इस तरह तमाम जो सोलर एनर्जी है वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट जो है वो हो जाती है। अब ये देखें, ये जो क्लस्टर्स आपको नज़र आ रहे हैं ग्रीन कलर के, ये तमाम क्या चीज़ है, ये फ़ोटो सिस्टम्स हैं। अब इस फोटो सिस्टम में आप देखेंगे जो येलो कलर के नज़र आ रहे हैं ये क्या है, ये केमिकल, ये सोलर एनर्जी है और इन्होंने क्या किया है भला, ये आपको एरोज नज़र आ रहे हैं, ये सारा जो है ये एंटीना ग्रीन कलर के एंटीना जो है वो कॉम्प्लेक्स हैं, यानी यहाँ पर पिगमेंट के मॉलिक्यूल्स मौजूद हैं जो क्लोरोफिल ए बी और कैरोटिनॉइड्स हैं। और उसके बाद जो ब्लू कलर का आपको नज़र आ रहा है ये है यहाँ पर इलेक्ट्रिक रिएक्शन सेंटर, यहाँ पे प्राइमरी इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर्स भी जो है वो मौजूद हैं, यानी यहाँ पर एनर्जी सोलर एनर्जी आती है और तमाम जो है वो एब्जॉर्ब होने के बाद रिएक्शन सेंटर के पास पास होना जाती है और वहाँ पर जो एटीपी के मॉलिक्यूल बनते हैं बाय एक रिएक्शन के ज़रिए जिसको हम कहते हैं कीमो ऑस्मोसिस। अब हम देखेंगे जो फोटो सिस्टम हैं ये दो तरह के होते हैं, फोटो सिस्टम वन और photo system two. Photo system one और फोटो सिस्टम टू जो है उनमें भी क्लोरोफिल मौजूद होता है। फोटो सिस्टम वन जो है उसके अंदर क्लोरोफिल ए का मॉलिक्यूल होता है जो कि maximum light 700 nanometre wavelength of light को एब्जॉर्ब कराती करते हैं और इनको हम पी सेवन हंड्रेड कहते हैं। जबकि जो फोटो सिस्टम टू है वो जो है वो लाइट को एब्जॉर्ब करती है सिक्स एटी नैनोमीटर और हम उसको कहते हैं पी टू या फिर पी टू या पी सिक्स एटी हम उसको कहते हैं। साथ ही जो है बच्चे एक स्पेशलाइज्ड है मॉलिक्यूल जिसको हम प्राइमरी इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर कहते हैं, वो भी रिएक्शन सेंटर के पास ही मौजूद होते हैं और ये भी क्या करते हैं, रिसेप्टर्स हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स को जो है कैरी कर लेते हैं, कहाँ से ट्रैप कर लेते हैं रिएक्शन सेंटर से, और उसके बाद एक सीरीज़ ऑफ इलेक्ट्रॉन कैरियर के ज़रिए पास आउट करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को और फिर एटीपी के मॉलिक्यूल्स को जो है बनाते हैं बाय the chemo osmosis. और फिर अब अब हम ये देखते हैं कि जो एटीपी के मॉलिक्यूल हैं वो दो साइक्लिक दो प्रोसेस से बनते हैं, यानी एक प्रोसेस जो कि हम दो पाथवेज से होकर गुजरते हैं और क्या बनता है, एक प्री डोमिनेंट टाइप का इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है जिसको हम कहते हैं नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो। और जो है इसके अंदर टू फोटो सिस्टम इन्वॉल्व है, यानी फोटो सिस्टम वन और photo system two non cyclic electron flow में मौजूद है। और जो एटीपी का मॉलिक्यूल बनता है इसमें उसको हम कहते हैं नॉन साइक्लिक फॉस्फोराइजेशन। और इसी तरह से जो दूसरा हमारा सिस्टम है पाथवे, उसे कहते हैं साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो पाथवे। और साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो पाथवे में सिर्फ एक फोटो सिस्टम जो है वो इन्वॉल्व होता है, यानी और वो जो पाथवे एक सिर्फ फोटो सिस्टम इन्वॉल्व है वो फोटो सिस्टम वन इन्वॉल्व है और ये लेस जो है कॉमन है। और जब एटीपी का मॉलिक्यूल जो साइक्लिक पाथवे में बनता है तो हम उसको कहते हैं साइक्लिक फॉस्फोराइजेशन।
अब बच्चे नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको नॉन साइक्लिक फास्फोराइलेशन के बारे में जो है वो बताऊंगी। अल्लाह हाफिज़।